तो कैसे हैं आप सब? खुशखबरी का टाइम है, सिलेबस बहुत सारा कम हो चुका है, सीबीएसई का नोटिफिकेशन आ चुका है, उसने अपना रिड्यूस सिलेबस पब्लिश कर दिया है, पब्लिक कर दिया है। आप देख सकते हैं कि कितना पार्ट हट चुका है और कितना पार्ट अब सिलेबस में है। और अगर मैं आपको अपनी बात बताऊं तो काफ़ी हद तक, काफ़ी हद तक जो सोचने समझने वाला रीज़न था ना, वो हट चुका है। बहुत सारा रटने वाला पार्ट ख़त्म हो चुका है। अगर अब भी अगर ये अपॉर्चुनिटी भी ग्रास्प नहीं कर पाए ना और 95 से ऊपर नहीं ला पाए तो मतलब कुछ नहीं हो सकता। मतलब इससे अच्छा काम कुछ नहीं हुआ है, बहुत सारा सिलेबस कम हो चुका है। लेकिन सिलेबस कम होने के साथ-साथ कुछ गलत फहमियाँ भी लोगों ने फैला दी हैं या लोगों के अंदर बस गई हैं, ठीक है ना, क्योंकि उसने डिटेल्ड में नहीं लिखा है, उसने केवल टॉपिक्स लिख दिए हैं। तो अब हमें उनको देखकर थोड़ा सा समझना पड़ेगा खुद ही। ये टीचर की जिम्मेदारी है कि वो अपने बच्चों को बताए कि उसको कितना पढ़ना है और कितना नहीं पढ़ना, ठीक है, because उन्होंने केवल टॉपिक्स मेंशन करके रख दिए हैं। कौन-कौन से चैप्टर पूरे हट गए हैं ये भी हमें पता होना चाहिए, ठीक है ना। क्या 3 चैप्टर हटे हैं अभी देखेंगे, ठीक है ना। तो सीबीएसई के सिलेबस की डिटेल स्टडी आज हम लोग करेंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए शुरू करते हैं। देखिए पहले चैप्टर से शुरुआत करते हैं, solid state, ठीक है। solid state हम लोग पूरा पढ़ चुके हैं अपने चैनल पर, ठीक है, और Solution आज कंप्लीट हो जाएगा पूरा, ठीक है। हम लोगों ने solid state में 6 लेक्चर जो पढ़ा था, that is electrical properties and magnetic properties, वो पूरा हटा दिया गया है, ठीक है ना। मतलब paramagnetism, diamagnetism, ferromagnetism, ferrimagnetism, anti ferrimagnetism और बैंड थियरी, कंडक्टेंस, इंसुलेटर, ये सारा कुछ हट चुका है। N type semiconductor, P type semiconductor, ये पूरा पोर्शन हटा दिया गया है। मतलब हमें केवल डिफेक्ट्स तक स्टडी करना है, उसके आगे हम चैप्टर को नहीं पढ़ेंगे, ठीक। सेकंड चैप्टर के बारे में बात करें अगर, तो वो है Solution, और Solution में क्या चीज हटा दी गई है, एबनॉर्मल मॉलिक्यूलर मासेस और वेंट हॉफ फैक्टर। ये एबनॉर्मल मॉलिक्यूलर मासेस क्या है, मैंने आपको बताया था, एबनॉर्मल Colligative प्रॉपर्टी कहते हैं वेंट हॉफ फैक्टर को। ये वाली बात बहुत अच्छे से डिस्कस हुई थी, तो वो वाला पोर्शन पूरा हटा दिया गया है। मतलब वेंट हॉफ फैक्टर आई की बात हम कहीं नहीं करेंगे। अच्छा, अगर आई की बात नहीं करेंगे तो आई जिस जिस फॉर्मूले में आता है उन फॉर्मूलेस की भी बात नहीं होगी। मतलब अगर अब हम ऑस्मोटिक प्रेशर पढ़ेंगे तो क्या पढ़ेंगे, pi is equal to C R T only. We will not study I into C R T because अब आई का कोई भी रोल नहीं है, ठीक है। तो आई वाला पोर्शन पूरा हटा देना है, जहां भी आई आए उसको छोड़ दो, ठीक है। आई अब हमारी चली गई। चलिए तीसरी बात क्या है, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। देखो इसमें एक चीज बहुत समझने वाली है, इसके जब आप टॉपिक्स देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि इन्होंने लीड एसिड बैटरी को हटाया है, ठीक है, लीड एक्यूमुलेटर का मतलब वही है। फ्यूल सेल्स हट चुकी हैं, कोरोजन वाला पार्ट पूरा हट चुका है, ठीक है। इलेक्ट्रोलिसिस पूरी जा चुकी है। इलेक्ट्रोलिसिस बहुत अच्छा पार्ट था, बहुत दिमाग लगाना पड़ता था और बहुत अच्छी न्यूमेरिकल्स उससे बन जाते थे, हालांकि बोर्ड्स में वो नहीं पूछते हैं, बट ठीक है फिर भी, ठीक है ना, अच्छा पार्ट था वो पूरा हटा दिया गया है, ठीक है। ड्राई सेल्स, ठीक है ना, दोनों हटा दी गई हैं, ठीक। अब दूसरी बात आगे लिखी हुई है उसमें electrolytic cells and galvanic cells, ठीक है। तो देखो सीबीएसई ने केवल इतना लिख के मेंशन किया है, मैं समझता हूं कि गैल्वेनिक सेल पूरा नहीं हटाया होगा, because अगर गैल्वेनिक सेल पूरा हटा दिया तो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में कुछ बचता नहीं है, फिर तो उसको लिख देना चाहिए था कि भाई पूरा इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री हटा दिया। आप समझिएगा इस बात को, ठीक है ना। तो गैल्वेनिक सेल मैं समझता हूं गैल्वेनिक सेल का पार्ट जो इन सारे पार्ट्स में एप्लीकेशन में लगता था, शायद वो हटाने की बात वो कर रहा है। गैल्वेनिक सेल पूरा हटाने की बात मैं नहीं समझता कि उसने पूरा हटाया होगा। तो मैं आपको सलाह दूंगा कि आप थोड़ा बहुत गैल्वेनिक सेल वैसे ही पढ़ लें। देखो एक्स्ट्रा पढ़ोगे कुछ नहीं जाता, क्यों? क्योंकि केवल बोर्ड्स का सिलेबस कम हुआ है, आईआईटी, जेई, नीट, पीएमटी सबका वैसा का वैसा ही सिलेबस है, आपको पूरा ही पढ़ना है, ठीक है। तो कायदा तो कहता है आप सब कुछ पढ़ो, ठीक है ना, लेकिन आप 12th के सिलेबस में तो क्या होगा, जब हम लास्ट में जब रिवीजन करेंगे ना, जब हम पूरा एक महीना बोर्ड्स को देते हैं, तो हम इन इन टॉपिक्स पर ज्यादा फोकस करेंगे, उनको हम पूरे तरीके से छोड़ देंगे। बट मेरी सलाह है आप पूरा पढ़िए, because 12th का कोर्स काफी अच्छा कोर्स है, आप उसको अच्छे से पढ़ेंगे तो आपको केमिस्ट्री की अच्छी नॉलेज रहेगी। बट अगर आप छोड़ना भी चाहते हो तो ठीक है छोड़िए, बट आप पूरे पूरे टॉपिक्स मत छोड़िए। जैसे गैल्वेनिक सेल को आप पूरा मत छोड़िए, मैं नहीं समझता कि गैल्वेनिक सेल उसने पूरा हटाया होगा, because फिर इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में कुछ बचता नहीं है। बहुत ही अच्छा चैप्टर है, बहुत ही एडवांस लेवल का चैप्टर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है सरफेस केमिस्ट्री। इसमें दो पार्ट हटा दिए गए हैं, कौन कौन से? इमल्शंस और कैटालिसिस, ठीक है। उसी को डिस्क्राइब करके उसने लिखा है कि emulsion, types of emulsion, catalysis, catalysis के टाइप होते हैं होमोलिसिस कैटालिसिस और हेटेरोलिसिस कैटालिसिस, दोनों हटा दी गई हैं। उसकी एक्टिविटी, सिलेक्टिविटी, एंजाइम कैटालिसिस, मतलब कैटालिसिस का पूरा जो पार्ट था वो अब खत्म कर दिया है उसने, और इमल्शन का पूरा पार्ट खत्म कर दिया। याद रखिएगा इमल्शन खत्म किया है, कॉलॉइड्स हैं आज भी सिलेबस में, सोल्स भी हैं, जेल्स भी हैं, केवल इमल्शन खत्म हुआ है, ठीक है ना। सारे मत उड़ा देना, ये सारी बातें बहुत ध्यान से आपको समझनी पड़ेंगी, ठीक है ना, बिकॉज केवल उसने टॉपिक्स मेंशन किए हैं, थोड़ी सी बुद्धि चलानी पड़ेगी आपको, ठीक है। अगला क्या है, general principle and process of isolation of elements, that is nothing but metallurgy. पूरा चैप्टर हटा दिया, ठीक है। चैप्टर अच्छा हो बुरा हो इससे मतलब नहीं है, बट चैप्टर रटने वाला बहुत था, ठीक है ना। चैप्टर इतना परेशान करता था बच्चों को रटने के लिए, बहुत कुछ रटना था, बहुत सारी प्रोसेस थी, सब कुछ खत्म कर दिया गया। अब आपको कुछ भी नहीं रटना, पूरा चैप्टर आप छोड़ सकते हैं। किसके लिए?
बोर्ड्स के लिए, बट आईआईटी जेईई में हर साल सरफेस केमिस्ट्री से एक सवाल और मेटलर्जी से एक सवाल आता ही आता है। तो देखो दिमाग लगाओ, आठ सवाल नौ सवाल लगभग फिजिकल से आएंगे इस बार आईआईटी जेईई में। पच्चीस सवाल आने हैं, ठीक है ना, सौ नंबर का पेपर है, उसमें से नौ सवाल लगभग आईआईटी जेईई और नीट में, आईआईटी जेईई में आएंगे, ठीक है। हर चैप्टर से अगर वो एक सवाल भी देगा ना तो भी उसके सारे चैप्टर कवर हो जाएंगे, बल्कि कुछ छूट और जाएंगे, ठीक है। तो अब मैंने आपसे बात करी कि चलो थर्मोडायनेमिक्स और मेटलर्जी को कंपेयर करो, तो थर्मोडायनेमिक्स को पढ़ने में लगते हैं लगभग एक महीना, ठीक है, लेकिन मेटलर्जी को अगर रट्टा मारने बैठे तो पूरा रट्टा मारना है, कुछ नहीं समझना, तो कितना टाइम लगेगा, लगभग पांच या छह दिन। तो जब दोनों से एक क्वेश्चन आने हैं तो क्यों ना मैं पहले मेटलर्जी कवर करूं। थर्मोडायनेमिक्स इंपॉर्टेंट है बट वो एडवांस के लिए है, एडवांस में उसमें आएंगे तीन से चार क्वेश्चन, पहले हमें मेंस निकालना है, तो क्यों ना हम पहले मेटलर्जी को प्रेफरेंस दें, बाद में हम किसको प्रेफरेंस दें, थर्मोडायनेमिक्स को। पहले हम सरफेस को प्रेफरेंस दें, बाद में हम प्रेफरेंस दें इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री को। अगर हम बात किसकी कर रहे हैं, आईआईटी जेईई की। अगर आपको लगता है कि आप दो महीने में कुछ ऐसा कर लो कि थोड़ा आपको मेंस की कट ऑफ तो पार कर ही लो, तो आप इन चैप्टर्स का सहारा ले सकते हैं। खैर वो बात की बातें हैं, बोर्ड्स में इन सिलेबस को हटा दिया गया है, मतलब मेटलर्जी आपका पूरा गायब हो चुका है। आगे बढ़ते हैं, हमारा आता है पी ब्लॉक केमिस्ट्री। बहुत बड़ा चैप्टर, बहुत सारी रिएक्शन, बहुत परेशान करता है। मेरी सलाह होगी इन चैप्टर्स को आप अभी से शुरू कर दीजिए। मैं भी कोशिश करूंगा, फिजिकल के दो चैप्टर हो चुके हैं, पहले मैं आपको इनऑर्गेनिक के दो चैप्टर पढ़ा दूं, ताकि क्या होगा आपको रटने वाला पोर्शन पहले ही मिल चुका है, आप डेली आधी पौन घंटा इसको देकर दे सकते हो और इनको अभी से रटना शुरू कर सकते हो, because last में जब ये सिर पर बैठ जाते हैं ना चैप्टर तो बहुत परेशान करते हैं, ठीक है। तो नाइट्रोजन फैमिली में क्या क्या हटा है, नाइट्रोजन फैमिली में हटाया आपका सबसे पहले फिफ्टीन ग्रुप में अगर हम बात करें तो ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन हट चुके हैं, ठीक है, और एलोट्रोप्स हट चुके हैं, ठीक है। एलोट्रोप्स किसके, फॉस्फोरस के। कौन कौन से पढ़ते थे हम, पीसीएल थ्री पढ़ते थे, पीसीएल फाइव पढ़ते थे, पीएच थ्री पढ़ते थे, ठीक है ना। ये क्या थे, कंपाउंड्स थे, इनकी प्रिपरेशन थी। एलोट्रोप्स कार्बन के कौन कौन, फॉस्फोरस के कौन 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 से थे, पी फोर था, फॉस्फोरस ब्लैक था, फॉस्फोरस व्हाइट था, फॉस्फोरस रेड था, ठीक है ना। ये सारी चीजें हम पढ़ते थे, वो सारे एलोट्रोप्स हटा दिए गए हैं। फॉस्फोरस की सारी रिएक्शन हटा दी गई है, पीसीएल थ्री हटा दिया, पीसीएल फाइव हटा दिया, फॉस्फीन की रिएक्शन हटा दी, यानी कि पीएच थ्री भी खत्म हो चुका है। बहुत कुछ हटा दिया फॉस्फोरस केमिस्ट्री से। और ऑक्सी एसिड्स ऑफ फॉस्फोरस भी हटा दिए गए हैं। ऑक्सी एसिड्स कौन कौन से थे, H three P O four, H three P O three, H three P O two, ये सारी चीजें हटा दी गई हैं। ऑक्सी एसिड्स फॉस्फोरस के पूरे खत्म कर दिए गए हैं, ठीक। सिक्सटीन ग्रुप से क्या हटाया है, H two S O four पूरा खत्म कर दिया गया, मतलब उसकी प्रिपरेशन, उसकी प्रॉपर्टीज ये सारी खत्म कर दी गई हैं। अब सबसे बड़ी बात आती है H two S O four खत्म किया गया है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि H two S O four अगर किसी और चीज को प्रिपेयर करने में लग रहा है तो वो भी खत्म कर दिया गया ना।
दूसरी चीज में जहां भी H two S O four use हो रहा है वो वहां अभी की अभी वैसा का वैसा ही है। केवल एच टू एस ओ फोर की एनसीईआरटी में जो अलग से रिएक्शन दी गई है वो आपको छोड़नी है, और अलग से जो प्रॉपर्टीज दी गई हैं वो भी आपको छोड़नी है। एक्स्ट्रा अपनी तरफ से बुद्धि मत चलाइएगा। जब भी आप सिलेबस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो हमेशा अपने सामने एनसीईआरटी खोलकर रखना और उसमें से देखना कि एनसीईआरटी में एच टू एस ओ फोर की प्रॉपर्टीज कहाँ लिखी है। उन पोर्शन को केवल छोड़ना है आपको, सारा पोर्शन स्किप नहीं करना है। और कहीं जगह पर अगर एच टू एस ओ फोर आया है तो you have to study, you must be study. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्या है, properties and preparation of halides and oxo acids. ठीक है, जैसे कि मैंने आपको बताया P H three, P C L three, P C L five और ऑक्सो एसिड्स ऑफ फॉस्फोरस हटा दिए गए हैं। ठीक है, बहुत अच्छी बात है। अगर हम आगे बात करें डी एंड एफ ब्लॉक की, तो इसमें तो बहुत कुछ हटा दिया गया है। देखो सबसे पहले तो लेंथेनाइड्स और एक्टिनाइड्स का कंपैरिजन पूरा हटा दिया गया है। ठीक है ना, हम उसमें बहुत सारी प्रॉपर्टीज उसकी डिस्कस करते थे, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गया, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को नहीं हटाया है, याद रखना, उनके कंपैरिजन को हटा दिया गया है। ठीक है ना, लेंथेनाइड एक्टिनाइड्स पढ़ने हैं आपको, बट उनका जो कंपैरिजन हम पढ़ते थे वो नहीं पढ़ना। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आपसे पूछ लिया जाता था कि ये वाली प्रॉपर्टी एक्टिनाइड्स ज्यादा शो करते हैं, ये वाली प्रॉपर्टी लेंथेनाइड्स कम शो करते हैं, तो अब ये आपको नहीं पढ़ना कि क्यों ऐसा ज्यादा ये शो करते हैं, ये कम शो करते हैं, नहीं, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए ये वाली प्रॉपर्टी ये किस लिए शो करते हैं और वो किस लिए शो करते हैं, ये चीज आपको पता होनी चाहिए। और क्या क्या हटाया है, K M N O four, K two C R two O seven की सारी प्रॉपर्टीज और सारी प्रिपरेशंस भी हटा दी गई है डी ब्लॉक से। ठीक है, एफ ब्लॉक से क्या हटाया, लेंथेनाइड्स और एक्टिनॉइड्स का कंपैरिजन, और डी ब्लॉक से क्या हटाया, के एम एन ओ फोर और K two C R two O seven का प्रिपरेशन और प्रॉपर्टीज। ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन वगैरह ये सब चीजें हटा दी गई है। नेक्स्ट बढ़ते हैं कोऑर्डिनेशन कंपाउंड की तरफ। पूरी स्टीरियो आइसोमेरिज्म हटा दी, ठीक है ना, पूरी स्टीरियो आइसोमेरिज्म और पूरी स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म हटा दी गई है। मतलब सोचने वाला पार्ट, जो इमेजिन वाला पार्ट था जिसको हम रट नहीं सकते थे, वो पार्ट पूरा हटा दिया गया है। आइसोमेरिज्म आपको बिल्कुल नहीं पढ़नी है, चाहे वो कोऑर्डिनेशन हो, वो सॉरी, चाहे वो स्टीरियो हो, चाहे वो स्ट्रक्चरल हो, मतलब चाहे वो ज्योमेट्रिकल हो, चाहे वो ऑप्टिकल हो, आपको कुछ भी नहीं पढ़ना है। चलिए नेक्स्ट है इंपॉर्टेंस ऑफ कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स। देखो हम कुछ कुछ क्वालिटेटिव एनालिसिस में और एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल्स में इंपॉर्टेंस ऑफ कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स पढ़ते थे। अभी आपको ये चीज नहीं समझ में आएगी, आप लोगों ने शायद नहीं पढ़ा होगा ये चैप्टर, ऑब्वियसली बात है, अभी आपकी केवल फिजिकल कंप्लीट हो पाई होगी अगर आप शुरुआत से स्टडी कर रहे हैं तो। ठीक है, तो इसमें जो इंपॉर्टेंस थी क्वालिटेटिव एनालिसिस में और एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल में और बायोलॉजिकल सिस्टम में, किसकी, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड की, वो पोर्शन पूरा हटा दिया गया है। पता कैसे चलेगा कितना हटाया है, चुपचाप एनसीईआरटी खोलनी है, उसमें ये हेडिंग जहां भी लिखी हो उसके नीचे जितना भी पोर्शन आता है सबको हटा दो, आपको कुछ नहीं पढ़ना। किसके लिए, केवल सीबीएसई बोर्ड 2020 से 2021 के लिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, ये हमारा पार्ट था फिजिकल और इनऑर्गेनिक का, ठीक है। यहां से लगभग आपका आ जाता है आधा पोर्शन। अब हम चलते हैं अपने 28 नंबर के और पोर्शन की तरफ, that is organic chemistry. तो ऑर्गेनिक chemistry का जो हमारा पहला चैप्टर है वो है halo alkanes and halo arenes. इसमें क्या क्या हटाया गया है? इसमें आपका हटाया गया है डाई हेलोजन पूरा हटा दिया गया। डाई हेलोजन का मतलब क्या है? ट्राई हेलोजन पूरा हटा दिया गया, मतलब पॉली हेलोजन पूरा हटा दिया गया है। इसका मतलब क्या है कि C H C L two, C H C L three, C C L four, इन सब की प्रिपरेशन प्रॉपर्टीज लास्ट में दे रखी है ये सारी, ठीक है ना। ये आपको सारी चीजें हटा दी गई हैं। इन चीजों को लिखते चलो, देखो C C L four, C H C L three, क्योंकि अब आपको वहां पर ये हेडिंग थोड़ी मिलेगी कि पॉली हेलोजन कंपाउंड ना, ठीक है ना। तो ये चीजें क्या है, टीचर की ड्यूटी बनती है कि वो आपको पढ़ाए। तो आप जिस भी टीचर से पढ़ रहे हैं आप उनसे सुनिए, कोई दिक्कत नहीं है। आपको मेरी बात समझ में आ रही है आप मेरी बात सुन लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना। तो आप जहां भी पढ़ रहे हैं उस पर विश्वास रखिए और इन चीजों को लिखते चलिए कि C S C L three, C C L four और C S C L two, इन सब की प्रॉपर्टीज, प्रिपरेशन, सब चीजें हटा दी गई है। नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है हमारा डीडीटी वगैरह, फीरॉन्स, आइडोफॉर्म्स, इन सब के यूजेस थे सबसे लास्ट में दे रखे थे, ठीक है ना। ये सारी चीजें हटा दी गई हैं कि फ्रियॉन्स का यूज क्या क्या होता है, ये रेफ्रिजरेटर वगैरह में ये सब चीजें यूज होती हैं, तो ये सारी चीजें उसमें यूजेस में दे रखे थे, ये सब कुछ भी नहीं आएगा। मतलब आप देख रहे हैं काफी कुछ उसने वो चीजें हटाई हैं जो जो रट्टा मारने वाली चीजें थी, तो वो सारी चीजें हटा दी गई हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्या है, नेक्स्ट है हमारा एल्कोहल्स, फिनॉल्स एंड ईथर। इसमें क्या हटाया है, इसमें केवल केवल और केवल मीथेनॉल और इथेनॉल के यूजेस हटाए हैं, ठीक है। एनसीईआरटी में एक पोर्शन है मीथेनॉल के यूजेस दे रखे हैं और इथेनॉल के यूजेस दे रखे हैं, केवल उतना हटाया है। मतलब कायदे से देखूं तो कुछ भी नहीं हटाया, आपको पूरा पोर्शन पढ़ना है, पूरा चैप्टर आपको पढ़ना है, बहुत ज्यादा कोई तोप नहीं मारी है इस चैप्टर में, ठीक है। हाँ देखो एक पोर्शन छूट गया हमारा, कौन सा, केमिकल काइनेटिक्स। केमिकल काइनेटिक्स में बहुत ही लाजवाब जो चीज थी वो हटा दी गई। कौन कौन सी, सबसे ज्यादा दिमाग लगाने वाली जो थ्योरी थी वो थी कॉलिजन थ्योरी, ठीक है ना। कॉलिजन थ्योरी को पूरा हटा दिया गया है और केमिकल काइनेटिक्स की जान जो कि हम कह सकते हैं आरेनियस इक्वेशन पूरी हटा दी गई है, ठीक है। एक्टिवेशन एनर्जी का कॉन्सेप्ट अब आपको नहीं पढ़ना, आपको कॉलिजन थ्योरी के कॉन्सेप्ट के ना ही एलिमेंट्री आइडिया लेना है, मतलब ना, ना ही आपको क्वालिटेटिवली पढ़नी है, आपको थ्योरी भी नहीं पढ़नी है, और नो एक्सपेरिमेंटल और नो मैथमेटिकल ट्रीटमेंट, मतलब आपको उसका फॉर्मूला नहीं पढ़ना, उसका डेरिवेशन नहीं पढ़ना, उसके न्यूमेरिकल आपके लिए नहीं आएंगे। केमिकल काइनेटिक्स से सबसे ज्यादा आपको राहत मिली है इन प्रोपोर्शन के हटने से, पोर्शन के हटने से, ठीक है ना। सबसे ज्यादा टफ पोर्शन माने जाते थे ये, बच्चों को समझ नहीं आती थी ये थ्योरीज वगैरह, ठीक है ना, because बहुत टफ मानी जाती है कॉलिजन थ्योरी अपने आप में, ठीक है ना। तो इसको हटा दिया गया है, ठीक है। और क्या क्या चीजें हटा दी गई, आरेनियस थ्योरी आपकी पूरी हटा दी गई है। एक्टिवेशन एनर्जी का आपको कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ना, और एक्टिवेशन एनर्जी और आरेनियस थ्योरी ही जाके किसमें यूज होती थी, कैटालिसिस में, तो सरफेस chemistry से आपका कैटालिसिस भी हटा दिया गया है।
अब बात करते हैं हम किसकी, सबसे पहले एल्डिहाइड और कीटोन्स की बात कर लें। पूरा चैप्टर वैसा का वैसा ही है, ठीक है ना। ये आपका ये वाला चैप्टर जो है वो लगभग ऑर्गेनिक का 40% कवर करता है, ठीक है ना। मतलब अगर 28 नंबर की chemistry आ रही है तो उसका 40% निकाल लो तो वो लगभग क्या है आपका लगभग 10 मार्क्स का लगभग लगभग ये आ जाता है एल्डिहाइड कीटोन्स, ठीक है ना। एल्डिहाइड कीटोन्स और कार्बोक्सिलिक एसिड, ये चैप्टर ऐसा का ऐसा ही है, पूरा आपको एनसीईआरटी से इसको पढ़ना है, इसमें कोई भी छूट नहीं है, ठीक है। ऊपर चलते हैं तो ऊपर क्या है, alcohol, phenol, ether, haloalkanes, haloarenes पूरा हम समझ चुके हैं, इसमें क्या क्या हटाया गया, ठीक है। अमीन्स की बात करें तो अमीन्स में क्या क्या हटाया गया है, डाइएजोनियम सॉल्ट की preparation, chemical reaction, importance in synthetic organic chemistry. अब देखो डाइएजोनियम क्या होता है, बेंजीन के ऊपर N2, ठीक है। अभी आप पढ़ोगे, अभी केवल सुन लो, ठीक है ना। तो इसकी प्रिपरेशन वगैरह हटा दी गई है, ठीक है, और इसकी प्रॉपर्टीज वगैरह भी हटा दी गई हैं, लेकिन गलत फहमी से बचना है। अगर ये किसी और चीज के प्रिपरेशन में यूज हो रही है तो वो चीज नहीं हटाई है। फॉर एग्जांपल आप कुछ रिएक्शन पढ़ोगे, जैसे कि सैंडमेयर रिएक्शन हो गई, गैटरमैन कोच रिएक्शन हो गई, गैटरमैन रिएक्शन हो गई, ये सारी रिएक्शन पढ़ोगे तो आपका ये जो यूज है डाइएजोनियम का यूज होगा, ठीक है ना। आप उससे अलग अलग चीजें बनाओगे, ठीक है, कॉपर लगाओगे बेंजीन के ऊपर, साइनाइड लगाओगे, जो भी लगाना है वो लगाओगे, ठीक है ना। तो उसमें डाइएजोनियम का बहुत अच्छा यूज होगा, because जो हमारा N2 होता है वो बहुत ही अच्छा लीविंग ग्रुप होता है। ये सारी बातें हम ऑर्गेनिक में पढ़ेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है ना। तो आपको ये वाली बात अभी से लिख लो ये चीज, ठीक है ना, क्योंकि अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो, ऑनलाइन नहीं पढ़ रहे हो किसी से, तो आपको ये चीजें दिक्कत कर सकती हैं। आपने सपोज देखा कि डाइएजोनियम छोड़ना है और आपने वो रिएक्शंस भी छोड़ दी, भाई दिक्कत हो जाएगी। बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है ये सारी, ठीक है ना। नेम रिएक्शन तो आपको एक भी छोड़नी ही नहीं है, कहीं भी उसने नेम रिएक्शन का जिक्र नहीं किया है कि ये वाली नेम रिएक्शन उड़ा दी, ठीक है ना। तो डाइएजोनियम में कौन-कौन सी चीजें छोड़नी है, जो सबसे लास्ट में डाइएजोनियम की केवल अलग से प्रॉपर्टीज और प्रिपरेशन दे रखी है, केवल वही छोड़नी है। डाइएजोनियम की प्रिपरेशन कौन सी है कि सपोज मैंने अमीन से बना दिया, मैंने नाइट्रो से बना दिया, ठीक है ना, नाइट्रोबेंजीन से बनाते हैं, अमीनो बेंजीन से बनाते हैं, तो इन सब चीजों से बनाते हैं, एनिलीन से बनाते हैं, तो इन सब चीजों से जब हम नाइ-, अ, डाइएजोनियम बनाते हैं तो वो सारी चीजें हमारी हटा दी गई है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा बायोमोलिक्यूल्स। बायोमोलिक्यूल्स में क्या क्या चीजें हटाई गई है, इस बात को ध्यान से समझो। देखो सबसे टफ वाला पार्ट उड़ा दिया, मोनोसैकेराइड पूरा है, कुछ भी नहीं हटाया गया है। डाइसैकेराइड्स में हटाया गया है क्या क्या, सुक्रोज, लैक्टोज और माल्टोज। क्या क्या, सुक्रोज, लैक्टोज और माल्टोज, ठीक है। और क्या क्या पॉलीसैकेराइड्स में भी हटाया गया है, क्या क्या, स्टार्च, ग्लाइकोजन और सेल्यूलोज। स्टार्च, ग्लाइकोजन और सेल्यूलोज, ये सारी चीजें हटा दी गई हैं। और उसके आगे का पार्ट जिसके बहुत बड़े-बड़े स्ट्रक्चर्स होते थे, बहुत अजीब-अजीब से नाम होते थे मेडिसिन्स के, वो सब हटा दिया गया। क्या क्या, विटामिन्स, एंजाइम्स और हार्मोन्स। मतलब अगर कायदे से देखूं तो केवल मुझे मोनोसैकेराइड्स पढ़ने हैं तरीके से, ठीक है ना। जो जो मेन पोर्शन था वो सब हटा दिया गया है। मतलब ये समझ लो इस बार सिलेबस में जितनी राहत हुई है ना, मतलब आप लोग लकी हैं।
जो इस बार 12th कर रहे हैं वो बहुत लकी है, इस बार 95 से एबव नंबर लाना बहुत ईजी है आप लोगों के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, पॉलीमर और chemistry in everyday life, भैया दोनों पूरे पूरे हटा दिए गए, मौज करो, ठीक है ना। इतना रटना पड़ता था, इतना दिमाग खराब रहता था, तो तीन चैप्टर हमने देखे जो कि पूरे पूरे हटा दिए गए हैं। कौन कौन से? Principle of isolation that is metallurgy and polymer chemistry and chemistry in everyday life, ये तीन चैप्टर पूरे पूरे हटा दिए गए हैं। तो ये था आपका chemistry का सिलेबस। अभी इसमें प्रैक्टिकल वाला और इंक्लूड है, तो जिनके कॉल-, स्कूल में प्रैक्टिकल होते होंगे वो कर लीजिएगा। वैसे तो वो फालतू बातें हैं, कोई बात तो है नहीं, सबको इकट्ठे नंबर मिल जाते हैं 30 के 30 या 28 29 30, और अभी तो किसी कॉलेज में किसी स्कूल में प्रैक्टिकल हो ही नहीं रहे हैं। फिर भी मैं आपको झलक दिखा दे रहा हूं केवल, आप खुद इसमें से देख लीजिएगा, मैं आपको या फिर इंस्टा पर सेंड कर दूंगा, ठीक है ना। यहाँ पर मैं देखिए क्योंकि मतलब नहीं है पॉलीमर, अ, प्रैक्टिकल chemistry को देखने का, प्रैक्टिकल किसी के यहाँ नहीं हो रहे हैं, ठीक है। तो ये था आपका क्या 12th का सिलेबस। इतना आपको छोड़ना है, मैंने आपको सब सारा कुछ डिटेल में बता दिया है कि आपको किस टॉपिक में से कौन-कौन सी चीजें छोड़नी है, because CBSE ने डिटेल में मेंशन नहीं किया था, केवल उसने टॉपिक लिखे हैं, ठीक है। तो मैं तो कहूंगा आप सारा पढ़ो, ठीक है ना, बट एग्जाम टाइम पर आप इन इन पोर्शन पर ज्यादा फोकस कर लेना, ठीक है। ये मेरा मत है, बाकी आप लोगों की इच्छा, आपकी श्रद्धा, आप जिस एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं उसके हिसाब से पढ़िए, ठीक है। तो I hope आपको चीजें समझ में आ गई होंगी, डिटेल्ड स्टडी आपको समझ में आई होगी। कॉपी पर प्रॉपर लिख लीजिएगा, अच्छे से समझ लीजिएगा, कोई भी इररेलेवेंट चीज मत छोड़ दीजिएगा जो सीबीएसई ने नहीं बोला है और आप छोड़कर चले जाओ, ठीक है ना। सब पर थोड़ी-थोड़ी नजर मार लेना, एटलीस्ट जो पोर्शन आपको डाउट में है कि ये पोर्शन छोड़ना है या नहीं छोड़ना, ठीक है ना, आप इस डाउट में रह गए हो फिर भी, तो आपको मैं आपको बेस्ट आइडिया बता रहा हूं, आप क्या करिएगा, उस पोर्शन के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कर लीजिएगा, ठीक है, ताकि आपको चैप्टर में उस पोर्शन का आइडिया हो जाए और उस चैप्टर से अगर कोई क्वेश्चन आए तो आप बहुत आराम से कर लो, ठीक है। वैसे ऐसा होगा नहीं, मैंने आपको बहुत अच्छे तरीके से सारी चीजें बता दी हैं, चीजों को याद रखिएगा, गैल्वेनिक सेल बताया है, वो सब चीजें देख लीजिएगा, डायजोनियम का खास ख्याल रखिएगा, तो ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है बच्चों। तो आपको बहुत अच्छा लगा होगा I hope. अगर आपको पसंद आई है वीडियो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, लोगों को बताइए क्या-क्या कम हो चुका है ताकि वो कुछ गलत चीज़ ना छोड़ दें जो नहीं छोड़नी थी, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। हमें telegram पर ज्वाइन कर सकते हैं और Instagram पर फॉलो कर सकते हैं। तब तक के लिए गुड बाय बच्चों, पढ़ते रहिए और ख्याल रखिए।